कितनी इनोसंटों की किलिंग उन्होंने की लातेदाद लाशों को डेर कर दिया कश्मीर में अगर एट्रस्टीज हुई है वो आनली बाई पाकिस्तान टेररिजम हुई है हम उनको इतना बरदास्ट नहीं कर सकते हैं मैं पूरे वरिल्ड कम्मुनिटी को ये कहना चाहती हूं प्लीज आइज आल कम्मुनिटीज आप दे वर्ल्ड इनको सिटाप करो ये फंडिंग जो ये टेररिजम के लिए इस्तिमाल करते हैं उसको क्या हाल बना रखा है हम उनके लिए भी आवाज बलंद करते हैं हम उनकी भी वाइस है और वो हमारा हिस्सा है हमारे पियो जेके के लोगों के साथ पाकिस्तान इतनी देशित करे और इतना जलम और सित्म करे हम ये बरदास्ट नहीं करेंगे अभी आप देखी ना कि हमारी जुमेंट कश्मीर यूथ कितनी अच्छी रह पर चल रहा है हमारी यूथ तो only angry for peace है यू कांट बलीव कि पिछले दो तीन साल से फारिनर्स भी कश्मीर गुमने के लिए आ रहे है इनाटेड नेशन हमाराइडस कांसल को मैंने एपील की है हाव तो डिस्ट्राइड कांटलेस लाइवज पाकिस्तान टारिजम इनावर कश्मीर कितनी इनोसंटों की किलिंग उन्होंने की बेत लातेदाद लाशियों को डेर कर दिया और जो उनकी आर्गिनाइजेशन इस है लाइक जैशे महम्मद, हिज्बिलम मजाइदीन, लशकर इताइबा उन आर्गिनाइजेशनों की वज़ा से हमारा कश्मीर बुरबाद हुआ है हमारे कश्मीर लहु लहान हुआ है वरल मस्ट नो कि कश्मीर में अगर एट्रस्टीज हुई है वो आनली बाई पाकिस्तान टेर्रिरिजम हुई है हम उनको इतना बरदाश्ट नहीं कर सकते हैं अब हद हो चुके हैं उनको सहने की अब हम हर पलेट फार्म पर उनको एक्सपोज करते रहेंगे उनके ये फेक ड्रामे अब और नहीं चलेंगे वो कभी हमारी कश्मीर की गाटी को निशाना बनाते तो कभी जुमू को अभी लेटिस्ट अगर आप देखेंगे तो उन्होंने जुमू जुरिडिक्शन में कितना टेरिजम फैला दिया है कितनी दाशिता वो फैला रहे है कितना हम सहींगे लेकिन हम उनको काउंटर करते रहेंगे असल में पाकिस्तान इसलिए ये प्रबगिंडा कर रहा है क्यूंकि उनको पता है वो वाइलेशन का गड़ है खुद और पाकिस्तान को इंडिया की तरकी रास नहीं आती है पाकिस्तान नहीं चाहता है कि पाकिस्तान का नामों निशान किसी भी पलेट पॉर्म पे है नहीं और पाकिस्तान सिर्फ वाइलेशन के लिए बना है पाकिस्तान सबसे ज़्यादा बढ़ावा देता है टेररिज्म को तो इसलिए वो पीछे हो गया मैं पूरी वरिल्ड कम्यूनिटी को ये कहना चाहती हूँ प्लीज, आइ और अल गुमिनिटीज आपल्ड इनको सिटाप करो ये फंडिंग जो ये टेररिज्म के लिए इस्तिमाल करते हैं इससे अच्छा था अगर ये अपने देश को बढ़ाने के लिए फंडिंग से माल करते हैं उनको मिलियनर्ज एंड बिलियनर्ज में वो फंडिंग आती है बड़ जा कहा रही है वो या तो उनके फोज पर या तो ऐसे पर उन्हीं चीज़ों पर वो इस्तिमाल करते हैं आप देखिए ना गिलगिट बिल्चस्तान और उन पश्टूनों को सिंध को क्या हालत बना रखे कि इस्पेशली हमारे पियोजेगी जो हमारा पाकिस्तान उक्विपाइड जुम्रेंड कश्मीर है उसको क्या हाल बना रखा है हम उनके लिए भी आवाज बलंद करते हैं हम उनकी भी वाइस है और वो हमारा हिस्सा है अगर उनको कोई ताकत नहीं है उनको पालने की हमें व कभी भी बरदाश नहीं करूंगी हमारे पई उजेके लोगों के साथ पाकिस्तान इतनी देश्ट करें और इतना जुलम और सितिम करें हम ये बरदाश नहीं करेंगे वह आटे के लिए ठरसे एक खाने की निवाले के लिए तरसे उनको हम मौस्ट वैलकम कर रहे हैं कि आप हम रड़ी हो जाओ हम रड़ी हैं आपको इंडिया के साथ मिलाने के लिए भारत लेकर बात करें तो आप जानते हैं अभी जमु कश्मीर में इलेक्शन चल रहे हैं आप इसको किस नजर्विय से देखते हैं यह तो बहुत ही खुशी की बात है आप देखिए यही तो मतलब भ पूरा बदल चुका है जो उनका माइंड पाकिस्तान ने काउंसलिंग करकर के स्टून पैल्टर्स बनाए थे पता नहीं क्या-क्या टेक दिये थे हाथ में गंध थमा दिये थे अभी आप देखिए ना कि हमारी जुमेंट कश्मीर यूथ कितनी अच्छी रह पर चल रहा है हमारी यूथ तो ऑनली एंगरी फार पीस है एंगरी फार डिवलपमेंट है वो नहीं चाहते कि अब हम पाकिस्तान की बंदों की नोख इदर कश्मीर में कभी भी देखें पूरा यूथ अब रड़ी हो चुका है उनको काउंटर करने के लिए हम उनको बिल्कुल भी बरदा करने के लिए बेटे हैं हम कि किसी दुश्मन को क्यों उसमें गुजबेट करने दिंगे जो हमारी कश्मीर को लुह लुहान करेगा हम ऐसा उनको कभी भी नहीं करने दिंगे सबसे बड़े बदलाओ तो यह आया है मिलने को कि हमारा यूथ खोश है हमारे यूथ को जो आए दिन सिट्राइकर होते थे आज फलानी जगा चलो कल उधर चलो आज आपको स्कूल बंद करने आज कॉलेज नहीं जाना आज ड्यूटी किसी को नहीं जाना उससे तो हमें पहले तो वह सब कुछ उजड रहा था एक हसता खिलता बाग को पहले वह उजाड रहे थे पाकिस्तानी कैसे वहां पर वाइलेशन क्रेट कर रहे थे हमन राइट के आप देख रहे हमारे बच्चे फोक्स कर रहे आनली पढ़ाई पर आफिसर बनने के लिए तैयारी कर रहे प्रेपरेशन बड़े-बड़े एक्जामों के लिए कर रहे हैं और पॉलिटिक्स में हिस्सा ले रहे हैं माशाओला इंटरनेशनल गीमर्स पर खेलने जा रहे हैं और बहुत अच्छे से अभी अमान से सब कुछ चल रहा है तो कितना बहतर हुआ है टूरिम सेक्टर यू कांट बलीव कि पिछले दो तीन साल से फॉरिनर्स भी कश्मीर गुमने के लिए और माशाओला हमारे कश्मीर में गोर्मिंट आफ इंडिया ने हर एक फैसल्टी करकी रखी है हर एक फैसल्टी जैसे रोड कनेक्टिटी में आ पबलिक के लिए गोर्मिंट आफ इंडिया ने इनिशेटिव एक लिया है कि उनके लिए यी बसे रखे हैं जिन से उनको बिलकुल आसान होता है सफर भी ताइक करना और माशाओला बिलकुल उनको कोई प्राब्लम भी नहीं होते सफर करने में और टूरिजम भी बहुत कम अभी रोजगार मिल गया है और हर एक अच्छे से अपनी दुकान चला रहा है बिजनस चला रहा है माशाओला हमारा कश्मीर अब खुश्यों से खिल रहा है मैं तो यह कहूंगी मगर कश्मीर की डवलप्मेट की बात करें तो आप महिलाओं की यह युगदान को उनके रोल को आप किस नजरी से लगते हैं मुझे लगता है आपके सामने तो मैं एक बड़ी एक्जम्पल हूँ कि कश्मीर की आवाज अब दबनी रही है कश्मीर की वोमन को बहुत ही इंपावर्ड है अभी खुद गरूं से निकल के हर काम करती है जो हम हमें अभी लग रहा है इस दोर में कश्मीर में जिंडर एक् के लड़की जो एक लड़का कर रहा है यही तो हमारी इंडिया की मिसाल है कि पाकिस्तान की लेडियों को विचारीओं को कुछ भी नहीं अइसा मिल रहा है वह अपनी आवाज को बलंद नहीं कर सकते हैं उनको से श्क्रिव कि उस झजयenden वहां पाकिस्तान में लेगी वहीं बात कर सकती है पाकिस्तान की लेडीज पट हम तो इंपावर्ड है अब हम इतना होपफुल है कि आने वाले समय में कश्मीर और बहतर पाथ को अपनाएगा डेफनेटली मैं यह कहूंगी कि अभी जो कश्मीर में बातें चल रही अभी में कश्मीर जो डेवलप्मेंट हो रही है बड़ी बड़ी इंडिस्ट्रीज कश्मीर में खुल जाएंगे माशाला मुझे लगता कश्मीर सबसे बड़ी यूटी होगी जो टेक्स पेड करने में होगी कश्मीर में अब अच्छे से डेवलप्मेंट होगी और एकोनमी की वज़ा से अच्छे से ग्रूमिंग में आ जाएगा कश्मीर अभी भी तो चल रहा माशला और हो जाएगा क्यूंकि हमारे पास ऐसे बहुत नेचरल रिसोर्स है